मुझे अच्छा लगता जब मुझे पता चलता कि मेरी बहू हमारी कंपनी से पैसे नहीं चुरा रही है। बैठ जाओ।
डैड, आप उसकी फिक्र बिल्कुल मत कीजिए, मैंने सब कुछ संभाल लिया है। मैं सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक कर रहा हूँ और पता लगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आखिर ये कैसे हो गया।
सच में?
मैं उन्हें ऑफेंड नहीं करना चाहती थी।
हो सकता है प्रॉब्लम तुम्हारी एटीट्यूड की वजह से हो या हमारी बढ़ती दूरियां इसका कारण हो। मुझे तो पता नहीं मैंने तुमसे प्यार क्यों किया था।
हनी, इससे क्या फर्क पड़ता है कि तुम्हें ये याद है या नहीं? मैं जानती हूँ कि अंदर ही अंदर तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो।
मुझे अब यकीन नहीं रहा है।
मैं उससे तभी बात करूंगा जब अकाउंटिंग डिपार्टमेंट की इन्वेस्टिगेशन पूरी हो जाती है और यह प्रूव हो जाएगा कि उसने पैसे नहीं चुराए हैं।
हमें इस सिचुएशन के बारे में बात करनी चाहिए।
मैं अपने कमरे में ही खा लूंगा और मैं तुमसे बाद में मिलूंगा।
तुम और मिस्टर डेब्रोस्की को शादी करे ज़्यादा समय नहीं हुआ है। तुम दोनों की कोई कॉमन प्रॉपर्टी या बच्चे नहीं है। अगर तुम दोनों को तलाक होता तो आप किसी भी चीज़ पर अपना हक नहीं जता पाएंगी। आपका हक केवल अपने पति के दिए गए तोहफे पर है और किसी भी चीज़ पर नहीं।
डेनिस तुम्हें तलाक क्यों दे रहा है? क्यों?
क्योंकि मुझ पर चोरी करने का इल्जाम था, उसको बहकाया गया है, मुझे खराब व्यक्ति बनाया गया है और डेनिस सारे झूठ पर विश्वास कर रहा है।
पर तुम क्या चुरा रही हो?
वही तो बात है, मुझे नहीं पता है।
लेकिन ऐसा क्या है जो तुमने चुराया है?
तुम्हारी गलती है, ये सब तुमने किया है क्योंकि तुम मुझसे जलती हो। तुमने डेनिस के सामने जानबूझकर झूठ बोले हैं। तुम मेरी जिंदगी बर्बाद करना चाहती हो।
अब ये भी मेरी गलती है कि तुम्हारी शादी टूट रही है। ये बिल्कुल बेमतलब की बात है। मैं तुम्हारे बारे में फिक्र नहीं करती, मुझे खुद की जिंदगी के बारे में सोचना है।
ओह, पता है तुम्हें किसमें दिलचस्पी है?
जैसे कि क्या तुम्हारी खूबसूरत जिंदगी?
ठीक है आना, क्या चल रहा है?
वो अभी बात नहीं कर रही क्योंकि मैं यहाँ हूँ। मैं ऑफिस चली जाती हूँ काम करने और मैं वहाँ बाथरूम में हो रही गॉसिप में जान लूंगी कि आखिर क्या हो रहा है। Good bye.
ये चोरी करने के पीछे क्या कहानी है?
एना ने सच में कंपनी में होने वाले प्रमोशनल इवेंट में घपला किया है।
और बताओ।
वो लगातार बजट में से पैसे चुरा रही थी। इन सब की शुरुआत तब हुई जब वो हादसे के बाद काम पर वापस आई। मुझे तो पता नहीं वो है कौन।
मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इतना सब कुछ इतने समय तक कैसे चल सकता है। क्या किसी ने इन सब पर गौर नहीं किया?
देखकर तो ऐसा लगता है कि एना ने बहुत सारे झूठ बोले इस करप्शन को अंजाम देने के लिए, वो भी मेरी नाक के नीचे। इस डॉक्यूमेंट में सब कुछ साफ साफ लिखा है जो मुझे एनोनिमसली भेजी गई है।
क्या तुम्हें पता है कि वो कौन है?
उसने कितने पैसों की चोरी की है? इस डॉक्यूमेंट में कितने पैसे बताया गया है?
लगभग 3 मिलियन के आसपास।
मॉम, मेरा यकीन करो कि मैंने वो पैसे अपनी ज़रूरत में पड़ी दोस्त की मदद के लिए निकाले थे। अगर मैं वो ना लेती तो मुझे नहीं पता उसके साथ क्या हो जाता। उसको इलाज के लिए पैसों की ज़रूरत थी, आपको पता नहीं उसे क्या हो जाता। जिन मुसीबतों की वजह से वो ड्रग्स में पड़ी है। वो रोने लगी, उसने मुझे सब कुछ समझाया, मैंने उसकी मदद की।
तुम पैसों के लिए मेरे पास क्यों नहीं आई? तुमने डेनिस से क्यों नहीं पूछा?
उसको ये बात सीक्रेट रखनी थी। मैंने प्रॉमिस किया मैं नहीं बताऊंगी। अगर मैंने पैसे उधार पर लिए होते तो मुझे समझाना पड़ता कि मामला आखिर है क्या। मैं आपसे और डेनिस से झूठ नहीं बोल सकती हूँ माँ।
ओह मेरी प्यारी बच्ची।
माँ, मैं जल्द से जल्द पैसे वापस कर देती और किसी को कुछ भी नहीं पता चलता। मेरी जेनरोसिटी का किसी ने फ़ायदा उठाया। मुझे इस बात का अफसोस नहीं है। आखिर मैंने किसी की मदद तो की जिससे वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाए। मैं जानती हूँ कि डेनिस गुस्सा है, वो मेरे ऊपर भरोसा नहीं करता, वो अब मेरी कोई बात नहीं सुनना चाहता है।
अच्छा, अब शांत हो जाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा बेटा।
हाँ। ये सब याना ने किया है।
पर तुम्हें ऐसा क्यों लगता है?
क्योंकि वो मुझसे नफरत करती है। मुझे नहीं पता क्यों। मैंने आज तक उसका कुछ नहीं बिगाड़ा है, फिर भी मुझे इस दर्द को झेलना पड़ रहा है जो कि मेरी बहन का किया धरा है।
क्या? कितना? निकिता, क्या तुम्हें पूरा यकीन है? क्या एना ने ये फंड्स खुद संभाले थे? मेरी बहू इतने ज्यादा पैसे कभी नहीं चुरा सकती। इन सब पर किसी ने गौर कैसे नहीं किया? अकाउंटेंट और लीगल डिपार्टमेंट, मेरे बेटे को कैसे नहीं पता चला? ठीक है, इसके बारे में और पता करो और मुझे पूरी रिपोर्ट दो कि उसने कितने पैसों की चोरी की है।
हनी, तुम चिल्ला क्यों रहे थे?
वेलेरिया, कुछ अजीब चल रहा है डेनिस की कंपनी में। मुझे वहां जाना होगा।
क्या हो रहा है? शांत हो जाइए।
अब समय आ गया है कि मैं अपने बेटे की सहायता करूं।
रुकिए, मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ।
नहीं रुको, बिल्कुल अभी समय नहीं है। मुझे बिजनेस सेंटर जाना होगा। मुझे
आप कहीं नहीं जा रहे हैं, मैं डॉक्टर को इसी वक्त यहाँ पर बुला रही हूँ, ठीक है?
इन सब के बारे में आना का क्या कहना है?
एना का कहना है कि उसने सिर्फ 350,000 रेवरेंट लिए थे, वो भी अपनी दोस्त की मदद करने के लिए। मैंने हालिया से बात की और उसने ये बात कंफर्म की है। उसके ऊपर ड्रग डीलर का कर्जा था, इस वजह से उसने ये पैसे लिए थे और उसे रिहैब में इलाज करवाने के लिए भी पैसों की ज़रूरत थी।
हालिया को ड्रग्स की लत है। मुझे तुरंत जाकर हालिया से बात करनी होगी।
कैरोलिना प्लीज़ बैठ जाओ, प्लीज़।
ठीक है, मैं बैठ गई।
मुझे हालिया के लिए ख़राब महसूस होता है और मैं नहीं चाहता कि उसकी बात पता चलने से उसकी रिकवरी पर कोई असर पड़े।
मैं समझती हूँ। चलो मान लेते हैं कि उसको सच में अपने इलाज के लिए इतने पैसों की ज़रूरत थी, फिर भी बाकी के 3 मिलियन का क्या? वो इतने सारे पैसे का क्या करेगी?
एना को इस बारे में पता नहीं कि मुझे उसके फ्रॉड्स का पता चल गया है।
तुम इस बारे में उससे बात क्यों नहीं कर रहे?
मुझे इस बारे में पहले पक्का श्योर होना ज़रूरी है, इसीलिए मैं शांत बैठा हूँ। मैं बस इंतज़ार कर रहा हूँ।
मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है। आना और विक्टर के बीच एक अजीब सा संबंध है। वो हमारे प्रोग्राम में शामिल था, वो घूस देने वाली जगह पर भी मौजूद था और साथ ही वो मर्डर के स्थान पर भी था। और अब हालिया और उसका एक रिश्ता है।
और सस्पिशियस भी।
मुझे पता है कि हम क्या कर रहे हैं। हम लोगों को वुडिन से इस बारे में बात करनी चाहिए और विक्टर से बात करने के लिए कहना चाहिए।
कोई भी एक्शन मत लेना जब तक मुझे ये पूरा यकीन नहीं हो जाता कि सारा का सारा पैसा एना ने चुराया है। समझ गई तुम? तुम समझ गई ना?
मैं समझती हूँ।
एना शांत हो जाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। प्लीज मेरी बच्ची।
अगर वो नहीं रुकी सब खराब हो जाएगा, वो भी सबके लिए।
मैं जानती हूँ कि वो कोई संत नहीं है, लेकिन वो इतनी भी मतलबी नहीं है। तुम्हारे आसपास और भी लोग रहते हैं जो तुमसे जलते हैं, जानती हो ना तुम ये बात?
माँ, मैं नहीं चाहती कि डेनिस मुझे तलाक दे दे।
डार्लिंग, डेनिस एक समझदार आदमी है। वो ज़रूर समझ जाएगा कि कोई तुम्हें फंसाना चाह रहा है। जब वो एक बार जान जाएगा कि कौन तुम्हें फंसा रहा है तो वो उसे सजा भी देगा।
हाँ दादी, मैं माँ से मिलने आई थी। कुछ ज़रूरी काम है क्या? बहुत अर्जेंट है? क्या हुआ? ठीक है, मैं तुरंत आती हूँ। मॉम, दादी ने मुझे तुरंत घर पे बुलाया है, तो मुझे लगता है कि मुझे तुरंत वापस जाना चाहिए। ठीक है, जल्दी मिलते हैं।
अपना ध्यान रखना।
बाय।
हाँ।
Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
मुझे तुम सबसे बात करनी है अकेले में, तो प्लीज एक एक करके मेरी ऑफिस में आ जाना।
ये किस बारे में है? हमें डॉक्यूमेंट्स भी लाने हैं क्या?
नहीं, चिंता मत करो, ये बस एक रूटीन चेक है। अगर डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी तो बता दूंगी। मैं जानना चाहती हूँ कुछ दूसरे डिपार्टमेंट्स के बारे में, और मैं चाहूंगी कि नज़ार मेरी ऑफिस में पहले आए।
आ रहा हूँ।
मैं यहाँ 4 सालों से काम कर रही हूँ, लेकिन आज तक कभी रूटीन चेक के बारे में नहीं सुना।
तुम आज जल्दी आ गई?
हाँ, मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी घर आ गई। दादी ने कहा था कि मुझे तुरंत घर आना है।
तुम्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं कि क्या हो रहा है?
नहीं,
आना, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? मेरे पास शब्द भी नहीं है।
मुझे समझ नहीं आ रहा है।
तुम्हें मेरे साथ आना चाहिए, सब समझ में आ जाएगा।
तुमने अपने पति की कंपनी से पैसे चुराए, आखिर तुम अपने पति को कैसे लूट सकती हो ऐना? हमने तुम्हें अपने परिवार की तरह रखा है, हमने तुम्हारा ख्याल रखा है। डेनिस तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता था, तुम जो चाहो वो कहो, और तुमने क्या किया? कितना गलत काम किया है। मेरी तरफ देखो तुम, मैं तुमसे बात कर रही हूँ।
दादी, वो सब एक बड़ी सी गलतफहमी थी।
गलतफहमी?
मुझे फंसाया गया है।
फंसाया गया है? इसका क्या मतलब? ये तुमने नहीं किया? तुमने पैसे नहीं लिए?
मैंने लिए थे, लेकिन ज्यादा नहीं लिए थे। मैं अपनी फ्रेंड की हेल्प कर रही थी। उसको ब्लैकमेल किया जा रहा था कि उसके ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा है।
तुम पैसों के अलावा और भी कई तरीकों से उसकी मदद कर सकती थी, लेकिन तुम्हें तो पैसे चुराने थे। और कितनी बेशर्म हो तुमने हमें धोखा दिया है। जो तुमने हमारे साथ किया है वो कितना बेहुदा काम है। तुम्हें पता है डैड को हार्ट अटैक आ गया और डॉक्टर को बुलाना पड़ा।
नहीं।
नहीं, जब से तुम्हारी शादी हुई है मुझे पता था डेनिस तुम्हारी जैसी लड़की के साथ खुश नहीं रहेगा। मुझे लगा ही था कि कुछ सही नहीं है, और देखो मेरा शक बिल्कुल सही निकला। तुम ऐसा कुछ करोगी मैं सोच भी नहीं सकती।
हाय कैरोलिना, क्या तुम मुझसे मिलना चाहती थी?
हाँ, यहाँ आकर बैठ जाओ। हाँ लिया, तो मुझे बताओ कि क्या तुम्हें ड्रग की आदत है?
नहीं, मैंने बस एक बार ट्राई किया था, पर मैं एडिक्ट नहीं हूँ।
मेरे पास वेस्ट करने के लिए टाइम नहीं है।
हाँ, मैं एक एडिक्ट हुआ करती थी, पर जब से मैं यहाँ काम कर रही हूँ से मैं एकदम क्लीन हूँ।
अगर ऐसी दिक्कत है तो तुम मुझसे मदद मांग सकती थी।
ओह कैरोलिना, प्लीज़ मेरा यकीन करो, अब मैं ड्रग्स बिल्कुल नहीं लेती हूँ। मैं उस ज़िंदगी को पीछे छोड़ चुकी हूँ। अब मैं एक डॉक्टर से बात कर रही हूँ और अब मैं बिल्कुल भी ड्रग्स को नहीं छूती हूँ। I am so sorry. मैंने कभी इस चीज़ को अपने काम पर असर करने नहीं दिया है। मैं हमेशा अपनी ड्यूटी पे समय से आती हूँ और अपना काम वक्त पर करती हूँ। प्लीज़ मुझे मेरी नौकरी से मत निकालिएगा।
अगर तुम सच बोल रही हो तो मैं तुम्हें नौकरी से नहीं निकालूंगी।
Thank you so much.
मुझे तो रेगुलर चेकअप से कुछ ज़्यादा ही लग रहा है।
ये एक रेगुलर ऑडिट है।
अगर रेगुलर होता तो दूसरे डिपार्टमेंट का भी ऑडिट हो रहा होता। मैंने सबसे पूछा लेकिन उसे सिर्फ हमारे डिपार्टमेंट से ही दिक्कत है, समझे?
अच्छा है, ये बहुत अच्छा है। डेनिस को उसके झूठ पर यकीन नहीं हुआ और उसने अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रखी। उसको जल्द ही समझ आएगा कि उसकी पत्नी एक नंबर की चोर है। आखिरकार।
हाय डैड, अब कैसा फील कर रहे हैं आप?
मुझे अच्छा लगता जब मुझे पता चलता कि मेरी बहू हमारी कंपनी से पैसे नहीं चुरा रही है। बैठ जाओ।
डैड, आप उसकी फिक्र बिल्कुल मत कीजिए, मैंने सब कुछ संभाल लिया है। मैं सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक कर रहा हूँ और पता लगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आखिर ये कैसे हो गया।
सच में? तो फिर क्या तुम मुझे बता सकते हो कि यह सब कैसे हुआ?
अगर ये सारे फैक्ट्स सही हैं तो मैं एना से खुद बात करूँगा। मैं सारी प्रॉब्लम सॉल्व करूँगा और बजट में जो भी नुकसान हुआ उसकी भरपाई कर दूंगा।
ओह, कितना महान बेटा है मेरा, अपने खुद के पैसों से। मैंने कहा ना बैठ जाओ। जो तुम्हारी कंपनी के साथ हुआ वो अनएक्सेप्टेबल है। तुम्हें लूटा गया है। तुम्हें इस चीज का अंदाजा भी नहीं लगा। क्या तुम्हें लगता है कि सब कुछ तुम्हारे कंट्रोल में है? मैं तुम्हें कंस्ट्रक्शन होल्डिंग कंपनी में पूरा कंट्रोल देने वाला था, लेकिन अब मुझे लगता है कि अब मैं किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकता। ऐसा कौन सा मर्द होगा जो अपनी बीवी से लुटने के बाद भी उसकी तरफदारी करेगा?
डैड!
लूजर, नालायक कहीं के, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, निकल जाओ यहां से।
याना, तुम जल्दी घर आ गई।
Hi mom.
Please बेटा, मुझसे बात करो। आखिर काम पर ऐसा क्या चल रहा है? हो सकता है ये गलतफहमी हो। हमारी आना इतने पैसे चुरा सकती है क्या?
मुझे बारीकियों के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन लगता है ये सच है।
हनी सुनो, आना इस बारे में क्या कर सकती है? क्या तुम उसकी मदद नहीं कर सकती?
मॉम, अगर आना कसूरवार है तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए।
याना, लेकिन वो तुम्हारी बहन है, क्या तुम्हें उसके लिए बुरा नहीं लगता? मुझे समझ नहीं आता तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है। हाँ, मैं जानती हूँ कि तुम लोग कभी बेस्ट फ्रेंड नहीं थे, लेकिन कभी दुश्मन भी नहीं थे इस तरह से पहले। अब क्या हो गया है तुम दोनों को?
बस कीजिए मॉम, ये सब बेहतर नहीं होने वाला। मुझे जवाब दीजिए, क्या आना को माफ कर देना चाहिए क्योंकि वो एक अच्छी बच्ची हुआ करती थी? मुझे ऐसा नहीं लगता है।
उसके बारे में ऐसी बातें मत करो। सब लोग कभी ना कभी गलतियां करते हैं, और हाँ, उसने गलतियां की हैं, लेकिन कभी जानबूझकर कुछ नहीं किया।
मॉम, बस आप अपनी प्यारी आना को देखिए, देखिए वो क्या बन गई है।
याना, क्या चल रहा है तुम्हारे साथ?
मैं ठीक हूँ, पर मुझे नहीं लगता आपकी बेटी आना ठीक है। माफ कीजिएगा, मैं थक गई हूँ, मैं नहाने जा रही हूँ।
कहाँ है डेनिस?
मैं यहां हूं।
बैठ जाओ, खाना खाओ।
ओजाना ने आज खाना बहुत अच्छा बनाया है।
डैड, जरा बताइए आपको अब कैसा लग रहा है?
वो आपसे बात कर रही है रिशा।
कौन? मैं उससे तभी बात करूंगा जब अकाउंटिंग डिपार्टमेंट की इन्वेस्टिगेशन पूरी हो जाती है और यह प्रूव हो जाएगा कि उसने पैसे नहीं चुराए हैं।
हमें इस सिचुएशन के बारे में बात करनी चाहिए।
मैं अपने कमरे में ही खा लूंगा और मैं तुमसे बाद में मिलूंगा।
तुम्हारा परिवार मुझे इस चीज़ के लिए हेट करता है जो मैंने किया ही नहीं है। ये सब डैड ने किया है। तुम्हारी दादी ने कितनी खराब बातें की मुझसे।
तो
मुझे लगता है इस घर को छोड़ना चाहिए। ये साफ है वो लोग हम दोनों को अकेला नहीं छोड़ेंगे, हमें जाना चाहिए।
क्या सच में? तुम्हारा मतलब मेरा परिवार?
हनी, मैं उन्हें ऑफेंड नहीं करना चाहती थी।
हो सकता है प्रॉब्लम तुम्हारी एटीट्यूड की वजह से हो, या हमारी बढ़ती दूरियां इसका कारण हो। मुझे तो पता नहीं मैंने तुमसे प्यार क्यों किया था।
हनी, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि तुम्हें ये याद है या नहीं? मैं जानती हूँ कि अंदर ही अंदर तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो।
मुझे अब यकीन नहीं रहा है।
मुझे लगता है मुझे कुछ वक्त के लिए बाहर चले जाना चाहिए।
अरे हनी, ऐसा क्यों बोल रहे हो? ऐसी गलती मत करो।
साथ में रहना ही सबसे बड़ी गलती है। हमारी वजह से सब परेशान हो रहे हैं।
मैं अकेली नहीं रहना चाहती हूँ।
फिर मैं चला जाऊंगा। पर क्या तुम मेरे परिवार के साथ यहां कंफर्टेबल हो पाओगी? वो तुम्हारे साथ एक साथ बैठना भी पसंद नहीं करते हैं।
हनी, लेकिन हमको अपनी खुशी के लिए संघर्ष करना ही होगा। हम लोग अलग नहीं हो सकते। अब मुझे क्या करना चाहिए? अगर उसने मुझसे तलाक ले लिया तो मैं सब कुछ खो दूंगी, पैसा, नौकरी और फ्यूचर। अभी नहीं, अभी कुछ खत्म नहीं हुआ। ओके, हाँ याना, गेम अब तक खत्म नहीं हुआ है। तुम्हें अपने फ्यूचर के लिए लड़ना होगा। चलो मुस्कुराओ। हाँ, ये कितने खूबसूरत हैं, कितने एलिगेंट हैं।
शुक्रिया।
मैं आज से आप लोगों के साथ ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर नहीं करूंगी। डैड बहुत अपसेट हो जाते हैं। मैं इस परिवार में तनाव का स्रोत नहीं बनना चाहती हूँ। मैं आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और हर चीज़ के लिए एहसानमंद हूँ। इस पॉइंट तक जो भी आपने मेरे लिए किया है,
ऐना, तुम क्या कहना चाहती हो?
मैं माफ़ी चाहती हूँ कि हमारा खूबसूरत रिश्ता एक गलतफहमी की वजह से खराब हुआ। शायद जो हुआ बहुत बुरा हुआ।
एक गलतफहमी? हाँ,
लेकिन डेनिस का स्वभाव मेरी तरफ बहुत ज़्यादा तकलीफ देता है और आगे चलकर उसे खोने से मैं डरती हूँ। आपके पास कोई सुझाव है? क्या आप बता सकती हो मैं शादी कैसे बचाऊं?
मैं न्यूट्रल रहना पसंद करूंगी और कुछ भी नहीं कहूंगी जब तक परिणाम नहीं आ जाता। लेकिन अगर डेनिस उससे पहले तुम्हें तलाक दे देता है तो मैं समझ जाऊंगी और मैं उसका साथ दूंगी।
यह रहा चेक। शायद यह तुम्हारी पूरी जिंदगी के लिए काफी होगा।
मुझे आपके पैसे नहीं चाहिए। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। Have a nice day.
Darling, क्या तुम अभी भी उसके बारे में बुरा महसूस कर रहे हो?
मैं ऐना के बारे में सोच रहा हूं, अपनी बहू के बारे में। हमारे साथ ऐसा कैसे हो सकता है? यह कैसे हुआ कि मैंने नोटिस नहीं किया? मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। अगर मुझे पता होता कि मेरा बेटा ऐसी लड़की से शादी करने वाला है तो मैं कभी भी अपने बेटे के साथ ऐसा नहीं होने देता। मैंने ऐसा सोचा ही नहीं था।
हनी, तुम खुद को दोष मत दो। हम कोई फैसला नहीं कर पाएंगे जब तक कुछ समझ में नहीं आता, और ये फैसला हमें डेनिस पर ही छोड़ना होगा, है ना?
सही, तुम बिल्कुल सही कह रही हो मेरी जान। मैं तुम्हारे बिना क्या करूंगा?
<laughs>
तुम और मिस्टर डेब्रोस्की को शादी करे ज़्यादा समय नहीं हुआ है। तुम दोनों की कोई कॉमन प्रॉपर्टी या बच्चे नहीं है। अगर तुम दोनों को तलाक होता तो आप किसी भी चीज़ पर अपना हक नहीं जता पाएंगी। आपका हक केवल अपने पति के दिए गए तोहफे पर है और किसी भी चीज़ पर नहीं।
मुझसे यहाँ मिलने के लिए आने के लिए शुक्रिया बेटा।
आप मेंशन मत कीजिए, मुझे हमेशा की तरह आपसे मिलना पसंद है।
तुम और ऐना बुरे वक्त से गुजर रहे हो, जानती हूँ मैं। मुझे पता है ये तुम दोनों के बीच का मामला है, लेकिन प्लीज़ मुझे समझने की कोशिश करो। मुझे ऐना की बहुत फिक्र होती है।
हाँ, मैं समझ सकता हूँ।
मैं समझना चाहती हूँ। मुझे लगता है कि ये सब एक गलतफहमी है और कुछ नहीं।
वेल, मैं आपको अभी कुछ भी नहीं बता सकता हूँ क्योंकि अभी भी फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन चल रही है और किसी भी परिणाम पर आना बहुत जल्दबाजी होगी।
मैं जानती हूँ कि तुम अना से बहुत नाराज़ हो, लेकिन यकीन करो, कुछ समय बाद जब तुम शांत हो जाओगे तो इस पूरी सिचुएशन को एक अलग नज़रिए से देखोगे।
देखिए, मेरी बात समझिए,
मेरी बात सुनो, अगर अना ने सारे पैसे लिए हैं तो हिम्मत मत हारो। समझने की कोशिश करो कि उसने ऐसा क्यों किया। वो बचपन से ही हमेशा दयावान और मासूम दिल की रही है, जिसने हमेशा अपनी बहनों और दोस्तों की मदद की है, हमेशा उन्हें बचाया है, और उसके लिए उसे पनिशमेंट भी मिली। पर उसने जो पैसे लिए वो किसी की मदद के लिए लिए थे।
मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, लेकिन
हाँ, जानती हूँ उसने गलत, उसे ये सब कुछ पहले बता देना चाहिए था। उसे इस चीज़ का एहसास है और वो बहुत बहुत शर्मिंदा भी है।
मुझे लगता है कि वो अभी भी झूठ बोल रही है।
उसे बुरा लग रहा है। सच कह रही हूँ, मैं देख सकती हूँ। मैं सिर्फ एक चीज़ कहना चाहती हूँ, उसे तलाक देने में जल्दबाजी मत करो। मेरा यकीन मानो, आगे चलकर सब कुछ ठीक हो जाएगा।
मैंने अपनी शादी बचाने की पूरी कोशिश की थी और मेरा यकीन कीजिए मैंने बहुत सी चीज़ें अपनाई ताकि ये डिवोर्स बच सके, लेकिन मैं हार गया। मैं कभी कभी शादी के पहले वाली आना को याद करता हूँ और मुझे एहसास होता है कि मेरी पत्नी शादी के बाद पूरी तरह बदल गई है, पूरी तरह से। मैं जानता हूं मैं अपने आप में भी बदलाव ला सकता था, लेकिन अब मैं कुछ नहीं समझ पाता हूं। मुझे उसकी हरकतें समझ नहीं आती है।
सपान सपानविच, गुड आफ्टरनून। मैं एना डब्रोवॉल्स्की हूँ। आपसे बात करके मुझे भी खुशी हुई। मैं जानती हूँ कि आप पूरे शहर में अव्वल डिवोर्स लॉयर हैं। मुझे आपकी प्रोफेशनल एडवाइसेस चाहिए। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगी। मेरा पति मुझे छोड़ना चाहता है और मुझे तलाक के लिए कंगाल करके छोड़ेगा, तो वेल ऐसा हो सकता है। मैं कब आपके ऑफिस आ सकती हूँ ताकि आपसे पर्सनली बात करूँ? वेल, ये तो परफेक्ट होगा। मैं ये भी जानना चाहूँगी आप अपनी सर्विसेज के लिए कितना चार्ज करते हैं?
कितना? मुझे माफ़ करना, क्या ये कंसल्टेशन का चार्ज है? और हाँ, अगर आप ये केस लेते हैं तो मुझे कितना चार्ज देना पड़ेगा? क्या ये कम हो सकता है? नहीं नहीं नहीं, ये बहुत महंगा नहीं है, लेकिन क्या मैं आपको ये पैसे तब दे सकती हूँ जब ये केस जीत जाऊँ और मुझे अपने पति से सारे पैसे मिल जाए? क्या ये मुमकिन है? हाँ, मैं समझ सकती हूँ। 100% advance payment. हाँ वेल, आपके समय के लिए शुक्रिया, आपको बाद में कॉल करती हूँ। हाँ, आपका भी दिन अच्छा रहे। ओके बाय, बाद में बात करते हैं। अपने पैसों से ही अपना दम घोट लो लालची। हाँ, मुझे कहीं से पैसे चाहिए होंगे।
मुझे लगता है कि आज तुम्हारी बहन प्रॉब्लम में फंसने वाली है। तुम्हें कुछ पता चला है?
नहीं, पर क्या हुआ?
वेल, अफवाहों की माने तो वो कंपनी से पैसे चुरा रही है।
सच में?
किसी ने डेनिस को डॉक्यूमेंट भेज दिया है जिसमें ऑडिट की रिपोर्ट है।
ओह my goodness, ये बड़ी खबर है।
इसीलिए मार्गारीता रैंडम चेक कर रही थी, पर मैं सोच रही हूँ कि डेनिस को वो सारे डॉक्यूमेंट्स किसने भेजे होंगे जिसमें सारे फाइनेंशियल अकाउंट्स की डिटेल है।
क्या तुम्हें सच में लगता है कि आना इतना पैसा चुरा सकती है?
नहीं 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 नहीं, मुझे यकीन है इसके अलावा और भी कोई बात ज़रूर होगी, लेकिन सब इस बारे में बात ज़रूर करेंगे क्योंकि। ओलेना चुप हो जाओ, उसे डिस्ट्रैक्ट मत करो। नज़ार, क्या तुम्हारे पास करने को कुछ भी नहीं है? क्या तुमने वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा किया जो मैंने तुम्हें कल करने को कहा था?
क्या?
तुमने कर लिया?
तुम क्या चाहती हो?
मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है।
पैसे? पर तुम मेरे पास क्यों आई हो?
मेरे पास और कोई नहीं है जिसके पास मैं जाऊं। डेनिस और मेरे बीच दिक्कतें चल रही हैं, हो सकता है हम जल्दी तलाक ले लें।
क्या सच में?
हाँ, और उसके बाद मैं कंगाल हो सकती हूँ। डेनिस और मेरे बीच दिक्कतें चल रही हैं, हो सकता है हम लोग डिवोर्स ले लें।
हाँ, मैंने तुम्हारे पैसों की हेरफेर के बारे में सुना है।
मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहती।
अगर किसी को पैसे देने हैं तो तुम डेनिस को भी मांग सकती हो ना?
अगर तुम अभी मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें दुगनी रकम दूंगी। क्या तुम्हें पैसों की जरूरत नहीं है ऑन्ड्रे?
हाँ, मुझे भी है, पर मैं ईमानदारी से पैसा कमाना चाहता हूं।
सुनो, मुझे ज्यादा लेक्चर मत दो, समझे? अगर मुझे उधार नहीं देना चाहते तो कम से कम काम तो दिला दो, क्योंकि ऐसा लगता है मैंने डिपार्टमेंट पर अपनी नौकरी खो दी है।
तुम्हें वहां जॉब नहीं मिलेगी।
मैं यहाँ काम नहीं करना चाहती। चैनल में अपने कनेक्शंस का इस्तेमाल करो, मुझे अच्छी सी नौकरी दिलवा दो।
मैंने पहले तुमसे क्या कहा था याद है? मैंने कहा था कि तुम तेजी से बह जाओगी और गिर जाओगी। तुम जहां हो वहीं डिजर्व करती हो। या ना, बच के रहना होगा तुम्हें।
ये लीजिए।
Thank you. तुम्हें क्या चाहिए? कुछ तो ले लो।
Good morning. क्या पेट्रो यहाँ पर है?
मुझे यकीन है कि वो बहुत व्यस्त है, वो अभी बात नहीं कर पाएगा। वो किचन में अभी काम कर रहा है।
हाय ओजाना, यहाँ आने के लिए शुक्रिया।
हेलो।
चलो बाहर चलकर बात करते हैं। मैं अभी आता हूँ।
जब जब भी तुम्हें सही लगे।
अभी अभी यहाँ क्या हुआ?
ये मुझे दो। वो यहाँ जानबूझकर आई थी। वो अपनी मुसीबतें सुनाकर पेट्रो का ध्यान अपनी तरफ करना चाहती है।
क्या याना सच में ऐसी है? तुमने कभी बताया नहीं। मैं सोच रही हूँ कि वो लोग किस बारे में बात कर रहे होंगे।
ना मुझे उसकी और ना ओजाना की कोई परवाह है और ना ही उनके बिजनेस में कोई दिलचस्पी है।
शुक्रिया।
कोई बात नहीं,
लेकिन तुमने तो मुझसे कहा था तुम मुझे इंस्टॉलमेंट्स में पैसे दोगे, लेकिन तुम मुझे इसके अलावा और भी पैसे दे चुके हो। कुछ दिन पहले ही दिए थे।
मैं तुम्हारे पैसे जल्दी देना चाहता था।
मैं समझ सकती हूँ। है ना, कैसा है? क्या तुम जानते हो वो कहाँ पर है?
मुझे कोई आइडिया नहीं है।
मैं उन्हें सुन नहीं सकती, लेकिन लगता है जैसे वो कोई सीरियस बात कर रहे हो।
इस बारे में कोई दो राय नहीं है।
वो कुछ दुखी लग रही है।
मुझे ये सब जानने की क्या जरूरत है? मुझे उसके काम से कोई लेना देना नहीं है।
तुम ऐसे क्यों खड़ी हो? वो लोग क्या कर रहे हैं? वो लोग अभी भी बात कर रहे हैं? <laughs> अपना रिश्ता सुधार रहे होंगे।
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता।
वो लोग फिर क्या कर रहे हैं?
यहाँ पर आओ, खुद ही देख लो ना।
मेरे पास उससे बेहतर काम पड़े हैं।
मुझे यकीन नहीं होता मैंने उस पर यकीन कैसे कर लिया। मुझे लगता था वो मुझे पसंद करता है और मुझे प्यार भी करता है, लेकिन उसने पैसों के लिए बेवकूफ़ बना दिया मुझे। समझ नहीं आता तुम्हारे जैसे अच्छे आदमी का इतना बदमाश इंसान दोस्त कैसे हो सकता है।
शुक्रिया ओजाना। उसने जो किया वो माफ़ करने के काबिल तो नहीं है, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि वो ख़राब आदमी नहीं है।
क्या कहा? वो अच्छा है?
मेरा यकीन करो ओजाना, नई ज़िंदगी शुरू करना मुश्किल होता है। मुझे पता है क्योंकि मुझे इसका अनुभव है।
शायद तुम सही कह रहे हो।
तुम चिंता मत करो, तुम एक अच्छी औरत हो, तुम सामान्य हो जाओगी, उसके बारे में भूल जाओ।
Thank you. तुम बहुत अच्छे इंसान हो और उसके साथ साथ तुम हैंडसम भी बहुत हो।
शुक्रिया।
Good afternoon.
मामा ओलिया आ गई।
यहाँ और भी टेबल्स हैं, क्या तुम वहां जा सकती हो?
<laughs> तुम उसकी फिक्र मत करो, मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ। <laughs> Good bye.
शुक्रिया, आप वापस जल्दी आइएगा।
ओ आखिरकार ओजाना को बिल्कुल भी समझ नहीं है। वो तुम्हारे काम के बीच में आ गई और तुम्हारा ध्यान भटका दिया।
मैंने उसको यहाँ बुलाया था, मुझे उसके पैसे देने थे, वो मैंने दे दिए क्योंकि ओलिया ने मुझ पर दया करके मुझे कुछ पैसे एडवांस दिए थे, मैंने उसे दे दिए।
हाँ, एक एडवांस?
हाँ, और कुछ बढ़ा कर भी।
और तुम क्यों इसके हकदार हो?
वो बहुत मेहनत से काम कर रहा है ल्यूबा, और मैं तुम सबसे यही उम्मीद करती हूँ। तो प्लीज अब काम पर लग जाओ।
शुक्रिया। खाना एंजॉय कीजिए।
Excuse me,
हाँ, ऑफ कोर्स।
मैंने खत्म कर दी है इन्वेस्टिगेशन।
और रिजल्ट क्या आया है?
बदकिस्मती से बजट के पैसों में आना गफला कर रही थी, बात साबित हो गई है। वो बहुत समय से कंपनी का पैसा चुरा रही थी।
शुक्रिया। प्लीज़ इस बारे में किसी को मत बताना, ठीक है?
बिल्कुल। क्या मैं जा सकती हूँ?
हाँ।
याना, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
बाय।
मैं तुमसे कुछ पूछना चाहती थी कि क्या हमारे डिपार्टमेंट से कोई इसमें शामिल है?
तुम आखिर कहना क्या चाहती हो?
मैंने सुना है कि आना कंपनी के पैसे चुरा रही थी। मैंने मारहारीता से इस बारे में पूछने की कोशिश की थी, लेकिन
और उसने तुम्हें क्या बताया?
कुछ भी नहीं। लेकिन उन्होंने इस बात से इनकार भी नहीं किया कि मुझे बताओ, क्या इस सब के पीछे तुम हो?
<laughs> बिल्कुल भी नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। आपको ऐसा क्यों लगा मैं ये करूंगी?
वेल, जब तुमने यहाँ पर काम करना शुरू किया, तुम आना के प्रोजेक्ट्स के बारे में बहुत कुछ पूछ रही थी। नज़ार से भी बहुत से सवाल पूछे थे तुमने।
लेशिया, मैं उसको नहीं बचाऊंगी अगर वो किसी भी तरह के फंड्स के घपले में मिली हुई होगी तो। लेशिया, तुम मुझे बताओ, तुम मेरी जगह पर होती तो क्या करती? मुझे यकीन है तुम भी शांत नहीं रहती।
ठीक है, मुझे माफ़ कर दो। मैं आशा करती हूँ सब जल्दी क्लियर हो जाएगा।
हाँ, ध्यान रखो अपना। Good night.
Hello,
Hello, तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई कि तुम वापस जरकासी में आए हो।
मुझे मेन्यू की ज़रूरत नहीं, मुझे ग्रीन टी चाहिए बस।
वेल, तुम बहुत अच्छे लग रहे हो।
शुक्रिया, तुम भी सुंदर लग रही हो हमेशा की तरह। मैं यहाँ कुछ दिनों के लिए आया हूँ, कुछ काम निपटाने आया हूँ, बहुत ज़रूरी काम है यहाँ। तो तुम किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में बात करना चाहती थी?
मुझे सही में तुम्हारी प्रोफेशनल मदद चाहिए। मुझे तुमसे एक फेवर चाहिए।
एक मिनट रुको।
हेलो, ओके, मैं अभी वहाँ पहुँच रहा हूँ। ठीक है, बाय। मुझे माफ़ करना, तुम कुछ कह रही थी, तुम किसी फेवर के बारे में बात कर रही थी।
फिर से कोशिश करते हैं। मैं तुम्हारे क्रू के साथ काम करूंगी। क्या तुम मुझे हायर करोगे? तुम्हें पता है मैं बहुत प्रोफेशनल हूँ और हम दोनों एक बहुत सफल प्रोजेक्ट बना सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास बहुत अच्छे आइडियाज़ हैं, चलो उन्हें ट्राई करते हैं।
है ना, अगर तुम एक सच्ची प्रोफेशनल होती, thank you, तो तुम कभी एक लाइव ब्रॉडकास्टर के रूप में असफल ना होती। मुझे माफ़ करना, लेकिन मेरा जवाब ना ही होने वाला है। मैं तुमको फिर से हायर नहीं कर सकता।
कम ऑन टिमोथी, ये तो बहुत पहले की बात है। ऑडियंस और जर्नलिस्ट दोनों इस बात को भूल ही जाएंगे।
तुम यहाँ पर गलत हो, तुम टीवी पर नहीं हो, इसीलिए लोग तुम्हारे बारे में बात नहीं कर रहे हैं। अगर तुम फिर से आए तो लोग बात करेंगे। लोग तुम्हें अब भी जानते हैं। तुम्हें इंतज़ार करना होगा। 3 साल हो जाने दो, फिर भी रिस्क होगा, लेकिन तब हम ये वार्तालाप फिर से कर सकेंगे। तब तक के लिए मैं कोई रिस्क नहीं ले सकता।
मुझे ऑन एयर आने की ज़रूरत नहीं है। मैं ऑफ स्क्रीन भी तो काम कर सकती हूँ। एक राइटर की तरह, एक प्रोड्यूसर की तरह, एक डायरेक्टर के असिस्टेंट की तरह, फ़र्क नहीं पड़ता।
तुम मजाक कर रही हो। तुमने टेलीविज़न पर इतने समय से काम नहीं किया है ना, तुम्हारे पास ना ही तो उतना अनुभव है और ना ही पढ़ाई है प्रोडक्शन टीम में काम करने का।
लेकिन मैं एक फास्ट लर्नर हूँ। प्लीज़।
Excuse me. Hello, हाँ मैं रास्ते में ही हूँ, मैं संभाल लूँगा, बाय। मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हारी इस बार कोई मदद नहीं कर पाऊँगा। तुमसे मिलकर अच्छा लगा मुझे, बाद में मिलते हैं। <clears throat>
तुम?
हाँ मैं। मुबारक हो।
वो किस लिए?
कम ऑन एंड्री, शैंपेन खोलो और जश्न मनाते हैं। आज तो मजा आ गया।
सेलिब्रेट वो किस लिए?
<laughs> जश्न मेरी बहन की इज्जत, शादी और रिश्तों की बर्बादी का। ये बहुत आसान निकला।